स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं एक्सिस सिक्योरिटीज़ के बारे में, जो कि एक्सिस बैंक का ही एक ट्रेडिंग कंपनी है। इसमें आप अकाउंट कैसे खुलवा सकते हैं, अकाउंट खुलवाने के लिए आपको क्या-क्या चार्जेस लगेंगे, brokerage के क्या चार्जेस लगेंगे, इसके अलावा आपको कौन से हिडन चार्जेस है जो अलग से देने पड़ेंगे, इसमें आपको क्या प्रोज एंड कॉन्स मिलेंगे, कैसे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे और लास्ट में कंक्लूजन भी बताएंगे कि ये आपके लिए सही रहेगा या नहीं। तो बस एंड तक इस वीडियो को देखते जाइए और चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्सिस सिक्योरिटीज़ के बेसिक चीज़ों के बारे में बात करते हैं। जैसे कि ये कंपनी 2011 में स्टार्ट हुआ था और अभी तक इसने चार लाख पंद्रह हज़ार क्लाइंट्स बना लिए हैं। और एक्सिस सिक्योरिटीज़ इतना बड़ा हो गया कि ये अभी के टाइम में इंडिया के टॉप टेन ब्रोकर के लिस्ट में आता है और ये अभी N S E, B S E, M S E I और एम सी एक्स एस एक्स पे लिस्टेड है। एक्सिस सिक्योरिटीज़ एक फुल सर्विस ब्रोकर है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। एक्सिस सिक्योरिटीज़ के इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं? एक्सिस सिक्योरिटीज़ की मदद से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इक्विटीज़ में, म्यूचुअल फंड में, S I P, I P O, derivatives, bond, N C D, E T F और कंपनी फिक्स डिपॉजिट्स में भी स्पेंड कर सकते हैं। इसके अलावा एक्सिस सिक्योरिटीज़ आपको कई तरीके के लोन्स भी ऑफर करते हैं, जैसे कि home loans, auto loans, personal loans, loan against property, loan against shares. अब अगर अकाउंट ओपनिंग के चार्जेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे एक्सिस सिक्योरिटीज़ में आपको थ्री इन वन अकाउंट मिलता है, यानी कि डीमैट अकाउंट, बैंक अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट, ये तीनों साथ में खुलता है। आप चाहें तो अलग से भी खुलवा सकते हैं। अब थ्री इन वन अकाउंट खोलने का फायदा यही है कि आपको ट्रांजेक्शन करने में कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता और ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप एक्सिस सिक्योरिटीज़ में थ्री इन वन अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको nine hundred and ninety nine rupees pay करना पड़ेगा एक बार। वहीं अगर आप सिर्फ डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा, फ्री में आपका अकाउंट खुल जाएगा। AMC की बात करें तो यहाँ पे पहले साल के लिए फ्री रहेगा AMC और अगले साल से छः सौ पचास रुपये पर ईयर देना पड़ेगा। अब बात करते हैं brokerage चार्जेस की। एक्सिस सिक्योरिटीज़ में आपको तीन अलग-अलग तरीके के प्लान्स मिलते हैं और इन तीनों प्लान में अलग तरीके के brokerage चार्जेस लगते हैं। जैसे कि सबसे पहले फिक्स्ड brokerage प्लान, इसके बाद है इन्वेस्टमेंट प्लस प्लान, इसके बाद है नाउ और नेवर प्लान। तो ये तीन प्लान है और कोई भी प्लान नहीं लेने पर फिक्स्ड brokerage प्लान जो है वही चालू रहता है। लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट प्लस प्लान लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अलग से पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे और अगर आप नाउ और नेवर प्लान लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अलग से पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन रुपीज़ देने पड़ेंगे। अब चार्जेस देख लेते हैं कि इन तीनों प्लान में आपको किस किस सेगमेंट में क्या-क्या चार्जेस लगते हैं। सबसे पहले फिक्स्ड brokerage प्लान में आपको इक्विटी डिलीवरी ट्रेडिंग के लिए 0.50% brokerage लगता है, इक्विटी इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए 0.05% brokerage लगता है, कमोडिटी फ्यूचर्स के लिए आपको 0.03% या फिर रुपीज़ ट्वेंटी फाइव, इन दोनों में से जो ज़्यादा होगा वही लगेगा। कमोडिटी ऑप्शंस के लिए आपको रुपीज़ फिफ्टी पर लॉट देना पड़ेगा, इक्विटी फ्यूचर्स के लिए आपको 0.05% लगेगा, इक्विटी ऑप्शंस के लिए आपको रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट लगेगा और करेंसी फ्यूचर्स के लिए आपको 0.05% लगेगा। करेंसी ऑप्शंस के लिए आपको रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट लगेगा। अभी हो गया ये फिक्स्ड brokerage प्लान। अब देखते हैं इन्वेस्टमेंट प्लस प्लान का। इसमें आपको इक्विटी डिलीवरी के लिए 0.5% brokerage लगेगा, इक्विटी इंट्राडे के लिए आपको 0.05% लगेगा, कमोडिटी में आप ट्रेड नहीं कर सकते इन्वेस्टमेंट और नाउ और नेवर प्लान में। इक्विटी फ्यूचर्स में zero five percent, equity options में रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट लगेगा। करेंसी फ्यूचर्स में आपको 0.05% लगेगा। करेंसी ऑप्शंस में रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट लगेगा। तो ये हो गया इन्वेस्टमेंट प्लस प्लान। अब देखते हैं नाउ और नेवर प्लान। इसमें आपको इक्विटी डिलीवरी के लिए 0.25% लगेगा, इक्विटी इंट्राडे के लिए 0.03%, कमोडिटी के लिए नहीं लगेगा जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। इक्विटी फ्यूचर्स के लिए आपको 0.03%, इक्विटी ऑप्शंस के लिए रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट, ये भी सेम है। करेंसी फ्यूचर्स के लिए आपको 0.03% लगेगा। इसके अलावा आपको करेंसी ऑप्शंस के लिए रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट लगेगा। तो ये रहे एक्सिस सिक्योरिटीज के तीनों प्लान। अब बात करते हैं कुछ ऐसे चार्जेस की जो आपको देने पड़ते ही हैं, जो अदर चार्जेस होते हैं। इसमें आपको ट्रांजैक्शन चार्जेस देना पड़ेगा 0.00325% आपके टोटल टर्नओवर का। एसटीटी चार्ज देना पड़ेगा 0.0126% टोटल टर्नओवर का, ये भी। सेबी टर्नओवर चार्ज देना पड़ेगा 0.0002% टोटल टर्नओवर का। स्टैम्प ड्यूटी देना पड़ेगा जो कि अलग अलग स्टेट का अलग अलग रहता है। जीएसटी आपको देना पड़ेगा 18%, जो कि brokerage और ट्रांजैक्शन चार्ज इन दोनों का ऐड कर देंगे, उसका जो 18% होगा वो आपको देना पड़ेगा। अब बात करते हैं कुछ हिडन चार्जेस की। इसमें आपको सबसे पहले प्लेजिंग का होता है, जिसमें आपको 0.04% अपने टोटल ट्रांजैक्शन का या फिर रुपीज़ फिफ्टी, इन दोनों में से जो ज़्यादा होगा वही आपको देना पड़ता है। डिमटेरियलाइजेशन का चार्जेस लगता है, जिसमें आपको पर सर्टिफिकेट के लिए रुपीज़ फाइव या फिर पर रिक्वेस्ट के लिए आपको रुपीज़ फिफ्टी, इन दोनों में से जो ज़्यादा होगा वही आपको पे करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको रिमटेरियलाइजेशन का भी चार्जेस देना पड़ता है, जो कि हर 100 सिक्योरिटीज़ के लिए आपको रुपीज़ ट्वेंटी होता है या फिर पर रिक्वेस्ट के लिए आपको रुपीज़ फिफ्टी, इन दोनों में से जो ज़्यादा होगा वही आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा आपको कॉल एंड ट्रेड सर्विस के लिए भी रुपीज़ ट्वेंटी पर कॉल देना पड़ता है। पेमेंट गेटवे चार्जेस देना पड़ता है, जो कि ऐसे कस्टमर्स के लिए होता है जिनका अकाउंट एक्सिस बैंक में नहीं हो, तो आपको रुपीज़ नाइन पर ट्रांसफर देना पड़ता है। अब बात करते हैं मार्जिन की, या फिर इससे एक्सपोजर या लेवरेज भी कह सकते हैं। अब इक्विटी डिलीवरी के लिए आपको एक्सिस सिक्योरिटीज में 100% लेवरेज मिलता है, इक्विटी इंट्राडे के लिए अप टू 10 टाइम्स मिलता है, equity future, equity option, currency future, currency option, इन सब के लिए आपको एक बार मिलता है। कमोडिटी ऑप्शंस के लिए भी वन टाइम मिलता है और कमोडिटी फ्यूचर के लिए आपको 3 टाइम्स मिलता है। अब बात करते हैं रिसर्च एंड एडवाइजरी की। चूँकि एक्सिस सिक्योरिटीज एक फुल सर्विस ब्रोकर है, तो यहाँ पे आपको अलग अलग तरीके के रिसर्च, एडवाइजरी या फिर टिप्स मिलते हैं। अब ये किस किस तरह के रिसर्च और एडवाइजरी होते हैं वो भी देख लेते हैं। एक्सिस सिक्योरिटीज में आपको फंडामेंटल रिपोर्ट्स मिलते हैं, रिसर्च रिपोर्ट्स मिलते हैं, कंपनी रिपोर्ट्स मिलते हैं, एनुअल रिपोर्ट्स मिलते हैं, company stock review, IPO reports, top picks, monthly reports, weekly reports. तो इतने तरह के आपको रिसर्च और एडवाइजरी एक्सिस सिक्योरिटीज में मिलते हैं। अब बात करते हैं एक्सिस सिक्योरिटीज या फिर एक्सिस डायरेक्ट के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स के बारे में। सबसे पहले पीसी सॉफ्टवेयर मिलता है जो कि है डायरेक्ट ट्रेड। इसमें आपको एडवांस चार्टिंग मिलता है, ऑटो रिफ्रेशिंग ऑर्डर मिलता है, इसके अलावा आपको हाई फ्रिक्वेंसी अपडेट्स मिलता है मार्केट रेट का। अब ये डायरेक्ट ट्रेड है तो बहुत अच्छा, लेकिन इसके लिए आपको अलग से पे करना पड़ता है two thousand nine hundred and ninety nine rupees per year, तब जाके आप डायरेक्ट ट्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ब्राउजर के लिए वेबसाइट मिलता है axis direct dot in, जिसमें भी फीचर्स ठीक ठाक हैं। मोबाइल के लिए आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा Axis direct mobile trading app. इस ऐप की मदद से आप अपने फोन से ही इक्विटी और डेरिवेटिव सेगमेंट्स में ट्रेड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इस ऐप में कई सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि analysis feature level, data feature, technical feature, charts मिलते हैं, मैप्स मिलते हैं और स्कैनर्स लेवल मिलते हैं। अब बात करते हैं एक्सिस सिक्योरिटीज़ के कस्टमर सपोर्ट के बारे में। यहाँ पे आपको तीन तरीके के कस्टमर सपोर्ट मिलते हैं। एक होता है ऑफलाइन ब्रांच, इसके अलावा आपको मिलता है ईमेल, इसके अलावा आपको टोल फ्री नंबर भी मिलता है। और अगर आप एनआरआई हैं तो आपके लिए अलग से एनआरआई ट्रेड्स के लिए कस्टमर सर्विस मिलता है। अब आते हैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। अब बता दें आपको एक्सिस सिक्योरिटीज में क्या क्या फायदे हैं और क्या क्या नुकसान है, इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले अगर आप एडवांटेज की बात करें तो एक्सिस सिक्योरिटीज में आपको थ्री इन वन अकाउंट मिलता है, यानी कि बैंक, डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट एक साथ मिलता है। इससे आपका ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। दूसरा ये कि एक्सिस डायरेक्ट में आपको एक लार्ज नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स मिलता है, आप जिसमें चाहे उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं सिर्फ एक वेबसाइट या फिर ऐप की मदद से। इसके अलावा एक्सिस डायरेक्ट अपने कस्टमर्स को फ्री रिसर्च रिपोर्ट्स ऑफर करते हैं। इसके अलावा एक्सिस सिक्योरिटीज आपको बहुत सारी चीज़ें अलग से प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि classroom session, webinar, online tutorial, experts के आर्टिकल्स, जिससे अगर आप बिगनर हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी मिलता है ट्रेडिंग करने में। अब बात करते हैं डिसएडवांटेज की, मतलब यहाँ पे आपको नुकसान क्या-क्या मिलेंगे। सबसे पहले तो यही है कि यहाँ पे आपको brokerage काफ़ी ज़्यादा मिलता है। अगर आप अपना अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको मेंटेनेंस फीस भी काफ़ी ज़्यादा देना पड़ता है। यहाँ पे आपको एक्सपोजर या मार्जिन बहुत ही ज़्यादा कम मिलता है। तीसरा ये है कि आपको इसका ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करने के लिए, जो कि मैंने आपको बताया था इनका पीसी सॉफ्टवेयर का जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, उसके लिए आपको अलग से फीस यानी कि 2999 देने पड़ते हैं पर ईयर। तो ये रहे एक्सिस सिक्योरिटीज के जितने भी एडवांटेज और जितने भी डिसएडवांटेज हैं। इसके अलावा जितने भी टॉपिक थे हमने सारा टॉपिक कवर कर लिए हैं। अगर आपको लगता है कोई टॉपिक छूट गया तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उसे भी कवर कर लेंगे आने वाले वीडियो में। इसके अलावा आपको कोई भी तरह का प्रॉब्लम हो या फिर कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब दे देंगे आपको जल्द से जल्द। इसके अलावा हमारे चैनल को एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहते हैं। तो अभी के लिए चलते हैं, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Bye bye.